मैं आपको सिखाऊँगा math input panel window 10 के अंदर जो फीचर है उसको कैसे यूज़ करते हैं। चलिए देखते हैं। स्टार्ट बटन पे आपको क्लिक करना है, आपको यहाँ आना है, आपको सीधा विंडो एसेसरीज, यहाँ पे क्लिक करना है आपको Math Input Panel. ये इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। जैसे मैं यहाँ से ये जो पहले के मैंने किए हुए हटा दिए। अब मुझे यहाँ पे टाइप करना है तो आपको टू ऐसे न्यूमेरिक लिखने की ज़रूरत नहीं है, सीधा आपको माउस लेना है यहाँ से। जैसे मैंने यहाँ पर डाला तीन, यहाँ पे मैंने किया प्लस, यहाँ किया चार, यहाँ किया मैंने माइनस, यहाँ किया मैंने पाँच, यहाँ किया मैंने प्लस, यहाँ किया मैंने छः। ठीक है, आप इस तरीके से ले सकते हो। अगर आपको यहाँ पे कैरेक्टर सही नहीं दिख रहा, जैसे यहाँ पे ये यू दिख रहा है तो यू नहीं है फोर है, तो यहाँ पे आपको ना सेलेक्ट एंड करेक्ट, मैंने सेलेक्ट किया, ये है चार, यहाँ चार हो गया। Three plus four minus five, five को ये थ्री ले रहा है, तो यहाँ पे गए, इसको सेलेक्ट किया और ये है थ्री, नहीं नहीं नहीं, ये है फाइव है, ये देखिए फाइव प्लस छः, इस तरीके से ये आ चुका है। तो आप यहाँ पे अगर आपके पास पैड है तो भी आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। टच पैड जो सीधा लैपटॉप से आप कनेक्ट कर सकते हैं यूएसबी केबल के थ्रू या ब्लूटूथ के थ्रू। तो आप इस तरीके से आप फटाफट लिख सकते हैं और इसको यहाँ से आप चाहें तो यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं। Okay, thanks for watching.